सो गाइस, oppo ने अपनी रेनो सीरीज के अंदर तीन न्यू स्मार्टफोन लॉन्च किए थे, जो oppo का रेनो था और oppo का reno Z और oppo का टेन एक्स जूम था। तो oppo ने सीक्रेटली यूरोपियन मार्केट के लिए अपना oppo reno Z launch कर दिया है। सो गाइस, इसकी जो प्राइस स्टार्ट होती है वो चौदह हज़ार आठ सौ से स्टार्ट होती है, जिसमें आपको सिर्फ एक ही वेरिएंट देखने के लिए मिलता है, जिसमें आपको सिक्स जी बी की RAM one twenty eight G B की स्टोरेज देखने के लिए मिलती है। सो गाइस, बात करें इसकी स्पेसिफिकेशन की तो सो गाइस, oppo के reno Z में आपको सिक्स पॉइंट फोर इंचेस की एमोलेड डिस्प्ले देखने के लिए मिलती है और यहाँ पर आपको फुल एच डी प्लस का रेजोल्यूशन देखने के लिए मिलता है, जिसका जो पिक्सल साइज है वो ten eighty multiply two three four zero pixels है। तो बात करें स्पेसिफिकेशन की तो oppo reno Z में आपको सिक्स पॉइंट फोर इंचेस की एमोलेड डिस्प्ले देखने के लिए मिलेगी, जिसमें आपको जो रेजोल्यूशन मिलेगा वो फुल एच डी प्लस का देखने के लिए मिलेगा। So guys, Oppo Reno Z में जो आपको प्रोसेसर देखने के लिए मिलेगा वो क्वालकॉम का स्नैपड्रैगन सेवन टेन प्रोसेसर देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पर आपको राइजिंग कैमरा देखने के लिए नहीं मिलेगा, जिसको हम पॉपअप सेल्फी कैमरा कहते हैं। यहाँ पर आपको वाटर ड्रॉप नोच वाला कैमरा देखने के लिए मिलेगा, पर आपको oppo के reno Z में आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देखने के लिए मिलेगा। बात करें इसके रैम स्टोर वेरिएंट की तो इसमें आपको सिक्स जी बी की RAM one twenty eight G B का एक ही वेरिएंट देखने के लिए मिलता है। बात करें इसके कैमरा की तो oppo reno Z में आपको दो कैमरा देखने के लिए मिलते हैं, पीछे वाली साइड एक अड़तालीस मेगापिक्सल का, एक पाँच मेगापिक्सल का। जो अड़तालीस मेगापिक्सल का उसमें आपको सोनी का M X five eighty six वाला प्राइमरी सेंसर देखने के लिए मिलता है, जो पाँच मेगापिक्सल का वो डेप्थ सेंसर के लिए काम होता है। बात करें सेल्फी कैमरा की तो इस स्मार्टफोन में आपको थर्टी टू मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने के लिए मिलेगा। बात करें इसकी कनेक्टिविटी फीचर्स की तो ये स्मार्टफोन में आपको ब्लूटूथ फाइव पॉइंट जीरो का सपोर्ट देखने के लिए मिलेगा, U S B type सी का सपोर्ट देखने के लिए मिलता है। बात करें बैटरी की तो इस स्मार्टफोन में आपको three thousand nine hundred fifty milliampere की बैटरी देखने के लिए मिलती है, जिसमें आपको वूक चार्जिंग थ्री पॉइंट जीरो का सपोर्ट देखने के लिए मिलता है। ये आपको oppo की ट्वेंटी what की फास्ट चार्जिंग देखने के लिए मिलती है, जो इस स्मार्टफोन को काफी ज्यादा फास्ट चार्ज कर देगी। बात करें इसके एंड्रॉइड वर्जन और इनके ऑपरेटिंग सिस्टम की तो इसमें आपको एंड्रॉइड पाई और colour O S six point zero का सपोर्ट देखने के लिए मिलेगा। तो इंडिया में ट्वेंटी एट्थ मई को oppo के reno series के अंदर दो स्मार्टफोन लॉन्च हो गए, एक oppo Reno होगा और oppo का एक टेन एक्स जूम का स्मार्टफोन लॉन्च होने की उम्मीद है। सो गाइस, जो oppo का reno Z है ये आपको इंडिया में अभी देखने के लिए नहीं मिलेगा, इन्होंने सिर्फ ये सीक्रेटली यूरोपियन मार्केट के लिए लॉन्च किया है, तो हमें इंडिया में भी ये जल्दी देखने के लिए मिलेगा। जो इसकी प्राइस है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है और इंडिया में जो इसकी प्राइस होगी वो मेरे ख्याल से पंद्रह हज़ार या सोलह हज़ार के बीच में हो सकती है। सो गाइस, आपको क्या लगता है नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। सो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए ताकि मैं आपके लिए ऐसी वीडियोस लेकर आता रहूँ।